So hey guys, welcome back to the channel. And guys आज की वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। एंड गाइस क्या टीम Godlike को पेनल्टी लगने वाली है? यस गाइस, आपको ऐसा पता होगा कि कल उन्होंने 3 मैन ही खेला था, Jonathan या पंक में से कोई भी नहीं खेले थे। एंड पंक का बहुत ज्यादा तबियत खराब था, Jonathan ट्रैफिक में फंस गए थे। बट गाइस अभी क्या क्या पेनल्टी लग सकती है Godlike पे, उसके बारे में पेन फिक्सर्स ने बात की, जो कि आप ऑन स्क्रीन देख सकते हो।
मैच मिस करने पे पेनल्टी, वो मैनेजमेंट will decide कि पेनल्टी क्या होता है। Is it a prize pool penalty या फिर गेम बैन या क्या होता है, उसके बारे में मेरे को कोई क्लैरिटी नहीं है। तो I think let's wait for the official announcement. जब प्लेयर्स खुद ही ना खेलने आए विदाउट एनी रीजन तो टीओस को बैन दे देना चाहिए, रिस्पेक्ट नाम की भी चीज़ होती है। सी, सारे टीओस का अलग अलग पॉलिसीज रहता है, कुछ प्राइस पूल पे बैन लगाती है, डिपेंड्स अपॉन आप कौन से टाइप का ऑफेंस करते हो, कौन से टाइप का वायलेशन करते हो, ठीक है। तो पेनल्टी लगती है, किसी को प्राइस मनी का पेनल्टी लगता है, किसी को गेम बैन का लगता है। तो वो चीज़ के ऊपर अभी तक नॉडविन ने हमें कोई क्लैरिफिकेशन नहीं दिया, कोई अपडेट नहीं दिया है, ठीक है। तो अगर कुछ मिल जाएगा मैं भी आके आपको स्ट्रीम पे बता दूंगा। ऑन स्ट्रीम तो ये डिस्कस नहीं करूंगा, मतलब स्टार स्पोर्ट्स वाले पे। I think I don't know क्या हुआ, क्या तबीयत का क्या, I have no idea, ठीक है। बट पंक I 100% no कि पंक का तबीयत खराब था। मैं ड्राई रन डे पे भी उससे मिला था एंड वो कह रहा था कि मतलब मेरी तबीयत भी खराब है, वो दिख भी रहा था ब्रो। फर्स्ट डे पे भी हुडी वुडी लगा के खेल रहा था, उसका हाल बहुत खराब है। I know Punk, I personally know that and I can vouch for that guy, ठीक है, कि वो बंदा बहुत मेहनती है, वो कभी ऐसा चीज़ नहीं करेगा।
एंड गाइस अंकी ने ये बोला था कि Jonathan एंड पंक दोनों की बहुत तबीयत खराब थी, तो इसलिए Jonathan थोड़ा रेस्ट करने के बाद वेन्यू में आने वाले थे, बट अनफॉर्चुनेटली वो ट्रैफिक में फंस गए। बट गाइस क्या ये Godlike मैनेजमेंट की फेलियर थी? ये इसकी सभी ई स्पोर्ट्स न्यूज बॉय ने ये बोला कि मेट्रो थी just 200 metre away from the hotel, तो उनको मेट्रो से आना चाहिए था ना कि कैब से, क्योंकि ट्रैफिक जाम रहता है एंड 3-4 घंटे लग जाते हैं। बट अगर वो मेट्रो से आते तो 1 घंटे में वो पहुंच जाते वेन्यू। एंड गाइस अभी अंकी ने भी ये बोला कि प्लेयर्स बहुत ही ज्यादा डिमोटिवेटेड है। ये इसकी वो क्लिप आप ऑन स्क्रीन देख सकते हो।
ट्रस्ट मी, I know बहुत लोग बहुत सारी चीज़ें बोल रहे हैं, बट the point is कि अभी फिलहाल प्लेयर्स को थोड़ा मोटिवेशन फॉर श्योर चाहिए, क्योंकि वो लोग लेजिट मैंने देखा भाई कि उनका मुंह उतरा हुआ था। And this is the reason कि मैं व्लॉग बनाया भी नहीं उनके पास जा करके बाद में, because like even I have a heart man.
And इस जेली का भी लाइव क्या रिएक्शन था वो आप ऑन स्क्रीन देख सकते हो।
बाकी प्लेयर्स कहाँ हैं? पंक की तबीयत ठीक हो गई? आज खेलेगा वो? हाँ चलिए भाई, पंक की तबीयत ठीक हो गई? और जोनी कहाँ है? जोनी की तबीयत ठीक खराब है क्या? जोनी की ब्लॉगिंग चेस।
एंड गाइस अभी सिम्पी जब लाइव करने आए थे तो उनको बंदे कंटिन्यूअसली यही बोल रहे थे कि please don't vote for Godlike. So इसमें उनका क्या रिप्लाई था वो आप ऑन स्क्रीन देख सकते हो।
गाइस अनफॉर्चुनेटली हो गया ना, पंक भाई की तबीयत खराब हो गई और फिर वो ट्रैफिक में फंस गए। अगर ऐसा है तो क्या ही कर सकते हो उसमें। हेट मत दो यार, सपोर्ट करो। अरे हाँ गाइस हेट मत दो, मेरे स्ट्रीम पे हेट मत दो किसी को। अरे गाइस इतने जल्दी तुम लोग रिएक्ट क्यों कर रहे हो, थोड़ा सब्र तो करो, थोड़ा सब्र करो। अरे गाइस ये सब स्पैम मत करो, नो वोट ये वगैरह। गाइस हेट मत दो यार, सबके सब एक ही चीज स्पैम की जा रहे हो गाइस। अरे हेट नहीं तो क्या एक्सपेक्ट, अरे तो एटलीस्ट मेरी स्ट्रीम पे मत दो, किसी को भी मत दो गाइस। अभी तो 2 दिन हुए हैं टूर्नामेंट को, अब उनकी तबीयत खराब हुई तो क्या कर सकते हैं बताओ।
एंड गाइस अभी मेसी ने भी कुछ ही ट्वीट्स किए थे एंड ऑस्टिन ने भी ये बोला कि दिल से वोटिंग। एंड गाइस कल क्या कुछ बहुत ही बड़ा मैटर हो गया। ये गाइस ओशन शर्मा ने भी ये बोला कि got to know what happened yesterday, मेरे को ऐसा लगता है कि tournament is a commitment and आपको उसको एज अ कमिटमेंट ही लेना चाहिए। It was sad to see what happened, hopefully आगे ऐसा ना हो। एंड पेनफिक्स ने भी ये बोला था कि बस यही नहीं करना था।
तो गाइस ये सब ट्वीट्स देखने के बाद बहुत सारे बंदों को ऐसा लगने लगा था कि Jonathan पंक की फाइट हुई एंड पंक लेफ्ट कर वाले Godlike को। इसमें पिन फिक्सर्स का क्या रिप्लाई था वो आप ऑन स्क्रीन देख सकते हो।
जब कुछ नहीं हुआ तो इतने ट्वीट्स क्यों आ रहे थे भाई? देखो हुआ तो है, मुझे बुरा लगा है, बस ये नहीं करना था।
हाँ भाई, ये तो बिल्कुल नहीं करना था।
And this is nowhere related to the football incident. पहले बता दूं भाई, Johnny Punk fight, Punk left God, ये सब कहाँ से आती है? मतलब कहाँ से खबरें मिलती हैं? तुम बताओ मुझे, ये जो तुम्हें लीक्स आ रही है ये कहाँ से आ रही है? ये कैसी ये लीक्स भी है?
एंड गाइस अभी पेन फिक्सर्स ने पूरा मैटर एक्सप्लेन किया कि कल क्या हुआ था जब सारे प्लेयर्स फुटबॉल खेलने गए थे। एंड उन्होंने ये भी बताया कि क्यों Scout को इतना ज्यादा ड्रैग किया जा रहा है। ये गाइस वो क्लिप आप ऑन स्क्रीन देख सकते हो।
यस, अगर आप पूछ रहे हो कल कुछ हुआ था, हाँ हुआ था। और ट्रस्ट मी, प्लेयर्स की कोई गलती नहीं है। प्लेयर्स अपना गेम खत्म करके they were just enjoying themselves, it's okay. दो मैचेस के बाद थोड़ा फुटबॉल, फिजिकल एक्टिविटीज फाइन, उन्होंने बुक कर रखा था। तो सिंस कल सैटरडे नाइट था, कुछ लोग आके साइड में दे वर कंज्यूमिंग अल्कोहल या फिर इंटॉक्सिकेटेड थे, पता नहीं वो क्या कंज्यूम कर रखे थे। कुछ लोग अपना चिल कर रहे हैं, दे वर एंजॉइंग, कोई बात नहीं है। एक बड़ा सा इडियट कोई तो है, कोई नहीं जानता, I don't know even know कि वो ई स्पोर्ट्स फॉलो करता है या किसी को जानता भी है, वो नहीं जानता था। नॉर्मली प्लेयर्स अपना फुटबॉल खेल रहे हैं और ये यहाँ पे जो कुछ लोग थे, हम भी नहीं जानते, कोई तो रैंडम थे, ठीक है, कुछ लोग थे, they were enjoying, they were drinking, जो भी कर रहे थे, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं, सब अपना सेट था। एक पता नहीं बंदा कुछ तो हुआ, he started making taunts, comments pass करने लगे आउट ऑफ नोवेयर और चिल्लाया जा रहा है प्लेयर्स के ऊपर, और ये चीज़ गलत थी, ठीक है। वो प्लेयर्स को कुछ नहीं, वो अपना खेल रहे हैं, ये रैंडम बंदा कहीं से आके कुछ भी मिसबिहेव करना चालू कर दिया। एंड लिटरली प्लेयर्स ने पूछा कि क्या सीन है, मतलब क्या हुआ, हमने कुछ किया क्या या कुछ, तो वो वापस से इनको और ज़्यादा गाली गलौज करने लग गया, समझ रहे हो। तो बात इतनी थी। फिर मैनेजमेंट आ गए और सारे प्लेयर्स को वापस भेज दिया, ठीक है, मैटर बस इतना ही था। Scout का नाम क्यों आ रहा है? क्योंकि वो वहाँ पे Scout को बोले जा रहा था बेफालतू।
एंड गाइस आप Bgms की ओवरऑल स्टैंडिंग तो ऑन स्क्रीन देख ही रहे होंगे। एंड आज Soul के दो मैचेस है एंड अभी हमें टॉप पे 8 bit TX and team forever देखने को मिल रही है। And guys what a play by TX and team forever, जिसमें सारंग ने भी ये बोला कि दो मैच में नेक्स्ट टाइम से प्लीज जज मत करना। एंड गाइस जैसा कि आज से वोटिंग चालू हो जाएगी, सो ओजी ने भी ये डाला कि कीजिए वोटिंग वोटिंग, खेलिए वोटिंग वोटिंग। एंड गाइस अभी फिक्सर्स ने ये बात की कि आरएनटी पहला दिन ड्रॉप क्लैश नहीं ली थी बट सेकेंड डे में क्यों ली।
फिक्स भाई 3 प्लेयर्स के साथ भी अटैकिंग खेलो ना, जेलिना ड्रॉप छोड़ा, पावर प्ले था क्या, RNT 8 point same डर का खेला। सो कल मुझे जो सीन लगता है, ठीक है, मुझे फीलिंग आ गई थी कि आज रेवनेंट ना Godlike पे ड्रॉप क्लैश करने वाली है। अगर आपको याद होगा प्री शो में भी I think before match begun मैंने ये चीज़ बोला था कि इसकी संभावनाएं हैं आज, कि आज देखो रेवनेंट और गॉडलाइक का ड्रॉ क्लैश है। पहले दिन रेवनेंट गई नहीं ऑफकोर्स, क्योंकि अफोर्ड नहीं कर सकते थे ना, नई टीम बनी है, Godlike का फिर वो सपोर्ट है कि फैन बेस से आ जाएंगे, फैन वोटिंग से आ जाएंगे, बट रेवनेंट के पास नहीं था। तो पहला जो 2 मैच चला गया अच्छा गया, तो then you कि हाँ ये तो क्वालिफाई हो गए, तो अब वो चाहे तो किसी को हटा भी सकते हैं।
एंड गाइस अभी सिड भाई से बंदी पूछ रही थी कि क्या नेक्स्ट इन्विटेशनल में मंगोलियन टीम्स आएगी, सुषमन का क्या रिप्लाई था।
Is it true the next invitational will be Mongolian team? I have heard it will be South Asia, like Nepal वगैरह आएंगे, ये सुना है मैंने। I'm not sure.
एंड गाइस अभी हेक्टर ने रिप्लाई दिया इसके ऊपर कि क्या सच में 3 स्टार प्लेयर्स एक टीम में नहीं रह सकते।
यार हेक्टर, सब लोग बोलते हैं, मैं नहीं बोल रहा, सब लोग बोलते हैं कि 3 स्टार खिलाड़ियों के साथ नहीं बन सकते।
हाँ हाँ।
तेरा क्या रिस्पॉन्स है इस पर?
यार 3 स्टार ये सब मैं बिलीव नहीं करता यार। मतलब इंटरनेशनल सर्किट में चारों प्लेयर इक्वली होते हैं, तो मैं भी वही टीम से इक्वली एक्सपेक्ट करता हूँ कि हम चारों इक्वली, कोई स्टार वगैरह नहीं होता कोई टीम का। तुम्हारी वो पर्सनालिटी होती है गेम के बाहर की, कैसे हो तुम कैसे नहीं हो, उससे डिफाइन होते तुम।
अच्छा, आज का क्या प्लान है?
एंड गाइस अभी आपको सिड एंड सेंसेई की मैटर के बारे में तो पूरा पता ही होगा एंड जो भी मैटर था वो अब सब सॉर्ट हो चुका है। एंड गाइस अभी सिड भाई ने बात की कि उनको भी समझ नहीं आता कि उनको भी हर चीज में इतना ज्यादा ड्रैग क्यों किया जाता है, इतना हेट क्यों दिया जाता। एंड अभी वो उतना कुछ ज्यादा बोलते भी नहीं एंड वो मैनेजर वाली चीज से भी स्टेप डाउन कर चुके हैं, बट उनको अभी भी काफी ज्यादा हेट मिलता है एंड उन्होंने फिर माफी भी मांगी। सो क्लिप आप ऑन स्क्रीन देख सकते हो।
अरे मतलब नहीं समझ में आता यार सच्ची में, लास्ट 3-4 साल, 3 भी 4 नहीं 3 साल में इतना कुछ दे दिया है Soul और SATL के लिए, फिर भी अपने ही लोग मेरे को क्यों इतना हेट कर रहे हैं, मेरे को नहीं समझ में आ रहा। You are not humble in the past after joining SATL। बाहर वालों के सामने तो कभी ह्यूमिलिटी नहीं दिखाऊंगा मेरी जान, बाहर वालों के सामने तो ह्यूमिलिटी कभी दिखाऊंगा नहीं मैं, वो तो मेरा एटीट्यूड है नहीं। मेरे सामने कोई, मैं किसी को free में रिस्पेक्ट देता नहीं हूँ मैं, तो बाहर वालों को तो Humility कभी दिखाऊंगा नहीं।
Yeah, absolutely. I spoke to Satani earlier this morning coming into this tournament. He's aware that Vampire have this reputation of only playing, performing as strongly as they do in these mid-season events, right?
बाकी अलावा किसी अगर Soul फैन को कभी मैंने भरा है तो इसी के लिए भरा है क्योंकि वो team को भरते थे वो time पे जब टीम अच्छा नहीं खेल रही थी, और team को तो हमेशा डिफेंड ही किया है मैंने।
So coming into the MWC, he actually said something which I think is actually quite respectable, right?
चक the topic यार, it's not a very, तुम you don't understand like क्या चल रहा है, कुछ भी Twitter खोलता हूँ भैंचोद, you don't understand.
Aim for top 8 right now. That's what he was going for. They had an adjustment in their IGL structure at the start of the year, moving into PMGO.
अभी इसको भी विक्टिम कार्ड बोलेंगे and I just do not understand कि what the fuck is going on, कि what can I do.
So they have actually sort of changed up a little bit of the dynamic with GL, and he's adapted to that.
But कोई नहीं, again we are live. इसके लिए मैंने कल भी अपोलोजाइज कर दिया, अभी भी हाथ जोड़ के माफी मांगता हूँ भाई सब लोग से जिनको मैंने दुखाया है, मेरे पीछे पड़ना बंद कर दो please.
And I think the thing that Satani is focused on, and by the way, I think this is a great attitude for a coach to have, is creating a synergistic
and guys अभी Mortal कोई बंदी ये बोल रही थी कि सिड सैड टुडे एंड उनको ऐसा लगता है कि SATL fans उनको हेट देते, बट ऐसा नहीं है।
Sid was really sad today. He feels SATL fans hate him. Please let him know we love him. Point is कि मैं बताता हूँ क्या सीन है। So it is more like people who agree with Sid भाई का thought process don't show it anywhere, and people who disagree with Sid भाई thought process show it everywhere. Fans है, फैंस जो होते हैं वो अग्री भी करते हैं थॉट प्रोसेस से और डिसअग्री भी करते हैं। बट जो मुझे ऐसा लगता है कि मे बी ऐसा हो रहा है कि if there is something which Sid भाई जो चीज़ बोल रहे हैं तो उनके जो फैंस हैं, अगर है फैंस, जो जो है फैंस, वो कहीं पे दिखाते नहीं है उस चीज़ को, जताते नहीं है। बट जो डिसअग्री करते हैं वो लोग जताते हैं उस चीज़ को। तो सिड भाई को सिर्फ ये दिखता है कि मेरे एल लग रहे हैं और मेरे को यही लोग हैं बस मेरे लाइफ में जो मेरे को नेगेटिविटी वो हो रही है उनको फील, मे भी ऐसा हो रहा है। मतलब मैं टू बी वेरी ऑनेस्ट, मैं होता तो वो सब चीज़ इग्नोर करके I would have moved on, but every person is different, so I can not say कि सिड भाई should change his ways, but हाँ मतलब ऐसा है।
एंड गाइस वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते किसी से नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.